Good morning, daily news analysis and current affair discussion की क्लास में आप सभी का स्वागत है। और आज है sixteen July. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं बहुत सारे current affairs. बेसिकली आज ज़्यादा नहीं, हम लोग कुछ ही current affairs को लेंगे, लेकिन जो भी current अफेयर पढ़ेंगे, जो भी हम लोग एक्सप्लेन सेक्शन से जो चीज़ों को उठाएं काफ़ी बेहतरीन है, उसको हम लोग देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। आज है संडे और आज का सबसे पहला जो मैप बेस्ड क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर है। आपको आइडेंटिफाई करना है ये कंट्री कौन सा है। ये कंट्री काफ़ी समय से रसिया के साथ वार में है। ये कंट्री सभी को पता होना ही चाहिए। काफ़ी समय से ये वार में है तो किसी न किसी एग्जाम में ये क्वेश्चन बन सकता है। आपको बताना है ये कंट्री कौन सा, आइडेंटिफाई करके बताना है ये कंट्री कौन सा है। अगर जानते हैं तो अच्छी बात, नहीं जानते तो कोई बात नहीं, इसको हम लोग क्लास के वीडियो के अंत में इसको डील करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग हेडलाइंस को देख लेते हैं। तो आज का हेडलाइंस है, सबसे पहले हम लोग देखेंगे why is there controversy on the forest bill, यानी कि अभी जो है फॉरेस्ट बिल लाया जा रहा है पार्लियामेंट में। पार्लियामेंट का कुछ सेशन स्टार्ट होगा कुछ ही दिनों में और वहाँ पर फॉरेस्ट को लेकर अमेंडमेंट बिल जो है वो पारित होगा, वहाँ पर डिस्कशन होगा, उस पर चर्चाएं होगी। तो फॉरेस्ट बिल को लेकर थोड़ा कंट्रोवर्सी कंट्रोवर्सी चल रहा है। बहुत सारे लोग जो है अपोज कर रहे हैं फॉरेस्ट बिल को, क्योंकि उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो लोगों को पसंद नहीं आ रही है, जो लोगों को लग रहा है कि वो गलत है। तो उसको हम लोग यहाँ पर पूरी तरह से एक्सप्लेन सेक्शन में द हिंदू में आज दिया था, तो हम लोग उसी को पूरी तरह से बारीकी से समझेंगे, जानेंगे कि फॉरेस्ट बिल में ऐसा क्या है जो लोगों को परेशानी है और पुराना फॉरेस्ट बिल क्या कहता था। यही सब चीज़ों को हम लोग आज के इस हेडलाइंस के थ्रू पढ़ने वाले हैं। उसके बाद है अगेन एक्सप्लेन सेक्शन में ही दिया हुआ था, will 28% GST on the online gaming affect its growth. क्या जो अभी जो फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन, उनके द्वारा ऑनलाइन गेमिंग जो है उनका जो जीएसटी है उनके 28% का स्लैब में उनको डाल दिया गया, तो क्या इससे प्रभाव पड़ेगा, क्या जो ऑनलाइन गेमिंग का प्रभाव पड़ेगा इसको 28% में लाने से क्या प्रभाव पड़ेगा। सारी चीज़ों को हम लोग देखेंगे कि ऐसा गवर्नमेंट क्यों कह रही है, ऐसा उन्होंने क्या किया और फ्यूचर में क्या करने वाली है। बहुत सारे जो ऑनलाइन गेमिंग कंपनियां हैं और भी जो एक्सपर्ट हैं वो कह रहे हैं कि इससे परेशानी होगा, तो हम लोग देखें क्या परेशानी आएगा, क्या प्रॉब्लम है, क्या चैलेंजेस है इसके सामने। इसी को हम लोग इस हेडलाइंस के सहारे पढ़ने वाले हैं। उसके बाद एक डायरिया का नया पैरासाइट फाउंड हुआ है। डायरिया काउज करने का जो पैरासाइट होता है, एक नया डायरिया काउजिंग पैरासाइट का डिस्कवरी, डिस्कवरी नहीं मतलब काफ़ी दिनों से वो चर्चा में है, लेकिन कंफर्म हो गया कि वो डायरिया काउज करता है, मेजोरिटी केसेस में वो डायरिया काउज करता है। तो वो जो वेरिएंट है, वो जो पैरासाइट है, उसका नाम जानना जरूरी है, क्योंकि एग्जाम में पूछ देते हैं, प्रीलिम्स में पूछ देते हैं, या फिर और भी कोई अदर एग्जाम्स में जिसमें फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं वहाँ पूछा जाता है, तो इसको हम लोग को जानना जरूरी है। उसके बाद देखिए revise statement from Modi Macron drops key point on the defence deal. क्या है, पिछले दिनों हम लोगों ने देखा कि मोदी जी जो है वो फ्रांस के जो बेस्टाइल डे है वहाँ पर गए थे और उस समय उनको सम्मान भी दिया गया। वहाँ का जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है मोदी जी को दिया गया। साथ साथ बहुत सारे एग्रीमेंट साइन हुए थे, बहुत सारे पैक्ट और डील के बारे में बात हुई थी, लेकिन जो ज्वाइंट स्टेटमेंट नया जो आया, कल जो नया स्टेटमेंट रिवाइज करके आया, उसमें कुछ कुछ जो चीज़ें हैं, कुछ कुछ पॉइंट्स हैं जिसको हटा दिया गया, जो एग्रीमेंट की बातें करी गई थी उसको बदल दिया गया। तो देखें कौन कौन सी बातों को नया जो रिवाइज स्टेटमेंट आया, ज्वाइंट स्टेटमेंट, उसमें ड्रॉप किया गया है, जो हमारे लिए थोड़ा आ, मतलब क्या कह सकते हैं, मतलब हमारे लिए दुख की बात कह सकते हैं, हमारे लिए थोड़ा सा निराशा की बात है, लेकिन कोई बात नहीं, हम लोग आगे देखेंगे इसको। उसके Ayushman Bharat embraces A I to tackle fraud, यानी कि आयुष्मान भारत जो है, आयुष्मान भारत जो स्कीम है, जो हेल्थ कवरेज स्कीम है, उसको उसमें बहुत सारा बहुत सारा फ्रॉड देखने को मिलता है। तो फ्रॉड को कम करने के लिए जो गवर्नमेंट तरह तरह की चीज़ें कर रही है, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी इस्तेमाल कर रही है, डेटा को एनालाइज करके जो फ्रॉड है उसको पकड़कर फ्रॉड को ख़त्म करने के लिए, ताकि जो जेन्युइन जो व्यक्ति हैं जिनको हेल्थ कवरेज मिलना चाहिए वो हेल्थ कवरेज मिले। तो यहाँ पर आयुष्मान भारत जो वाला आर्टिकल्स है, जो हेडलाइन है, उसके अंतर्गत हम लोग देखेंगे कि आयुष्मान भारत में क्या फ्रॉड चल रहा है और गवर्नमेंट कैसे उसको टैकल करने का प्रयास कर रही है। उसके बाद जो है लास्ट जो यहाँ पर हम लोग न्यूज़ देखने वाले हैं, इंडिया एंड यूएई जो है वो एक ट्रेड को लेकर मान गए हैं कि हम लोग जो है ट्रेड इंडिया और यूएई जो है ट्रेड रुपी और दिराम में करेंगे। इंडिया और यूएई जो है रुपी और दिराम में ट्रेड करेंगे। बेसिकली क्या है कि अभी इंडिया जो है ज़्यादातर रुपी को इंटरनेशनलाइजेशन करने की बात कर रहा है, यानी कि जैसे ग्लोबल मार्केट में यूएस डॉलर चलता है उसका एक ज़्यादा मार्केट वैल्यू है, तो उसी प्रकार से गवर्नमेंट, इंडियन गवर्नमेंट भी चाह रही है कि रुपीज़ का भी एक मार्केट में वैल्यू हो और मार्केट में रुपीज़ को चलाया जाए, ठीक है। और इसका ज़रूरत ज़्यादा पड़ गया जब हम लोग रसिया के साथ ट्रेड कर रहे हैं, क्योंकि रसिया के साथ बैन लगा हुआ इंटरनेशनल मार्केट में, वो डॉलर्स का उसका जो है स्टॉक नहीं है और ट्रेड करने में परेशानी हो रहा है, सैंक्शन है, बहुत सारा चीज़ें का इशू है। तो लगा कि जो डॉलर पे डिपेंडेंस मार्केट में कम होना चाहिए और इंडिया तरह तरह के जो कंट्री है उनके साथ कोलैबोरेशन करके रुपीज़ में ट्रेड करने की बात कर रही है। तो इसी प्रकार से इंडिया जो है यूएई के साथ मिलकर रुपी और दिराम, दिराम जो है यूएई का अपना करेंसी है, उससे ट्रेड करने के लिए चर्चा हुई। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग आज का अपना डिस्कशन। सबसे पहला जो हमारा वही, why is there controversy on the forest bill. Forest bill में कंट्रोवर्सी क्या क्या है? प्रश्न उठते हैं कि एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री का जो कंट्रोवर्सी, जो बात उन्होंने ऑब्जेक्शन करा, अपोजिशन वालों ने ऑब्जेक्शन करा फॉरेस्ट बिल को लेकर, तो एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री का क्या स्टैंड है, क्या कहती है उस ऑब्जेक्शन को लेकर, और एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री क्या लाना चाहती है इस फॉरेस्ट बिल में अमेंडमेंट करके। उसके बाद जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी कुछ कुछ चेंजेस, बदलाव के बारे में बात कर रही है, क्या है और क्या जो है ये जो गोदा गोदा सॉरी हाँ गोदावर्मन जो थिरुमुलपड जो जजमेंट दिया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 1966 में, क्या उसको डाइल्यूट करता है? यही सब प्रश्नों के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे और जो हम लोग मैटर्स को डील करेंगे, मैटर को डील करेंगे, वो भी प्रश्नों के फॉर्मेट में होगा। तो चलिए हम लोग इस आर्टिकल के माध्यम से पूरी तरह से जो फॉरेस्ट एक्ट है उसको डील करेंगे। सबसे पहला हम लोग थोड़ा सा बैकग्राउंड जान लेते हैं। क्या है कि पार्लियामेंट में एक बिल है, बिल का नाम है फॉरेस्ट कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल 2023। ये बिल है, नाम याद रखना है, फॉरेस्ट कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल 2023। इसको मानसून सीजन चलने वाला है जो कि 20 जुलाई से इंडिया का पार्लियामेंट में मानसून सीजन शुरुआत होगा। तो वहाँ पर इस फॉरेस्ट बिल को टेबल किया जाएगा और इस पर चर्चा होकर इस पर जो प्रोसीड्यूर है वो चलेगा और इसको बिल से एक्ट बनाने की प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाएगा। इस जो बिल जो लाया गया था, बिल की शुरुआत की गई थी, तो उसको एक जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के पास भेजा गया था इसको देखने के लिए, पूरी तरह से इसको रिवाइज़ करने के लिए और भी इसको डिटेल से अध्ययन करने के लिए जॉइंट पार्लियामेंट कमेटी के पास भेजा गया। बेसिकली जितने भी बिल्स होते हैं ना, उसको रिव्यू करने के लिए, हर एक चीज़ की देखने के लिए तरह तरह कमेटी बनाई जाती है, स्टैंडिंग कमेटी, एडहॉक कमेटी। तो ये सब कमेटी के पास, जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी, ये सब कमेटी के पास जाती है चीज़ों को डिस्कस करने के लिए, ठीक है। और भी तरह की कमेटी होती है उनके पास डिस्कस करने के लिए जाती है। तो जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी बनाया गया था, उन्होंने अमेंडमेंट को देखा और अप्रूव कर दिया बिना कोई कमेंट, जो कमेंट हुआ और बिना कोई रिवीजन और सजेशन से उसको जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी ने अप्रूव कर दिया। अब देखिए ये फॉरेस्ट बिल जो जॉइंट पार्लियामेंट कमेटी के पास गया और जो टेबल होगा कुछ दिनों में, उसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट प्रावधान है और गवर्नमेंट क्या बोल रही है। तो ये फॉरेस्ट जो कंजर्वेशन अमेंडमेंट जो बिल लाया गया ना, ये करेगा क्या, जो भारत का अपना जो फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 है उसको ये क्या करेगा, उसको ये अमेंड करेगा, ठीक है। 1980 का जो फॉरेस्ट जंगल का संरक्षण का कानून था, जंगल संरक्षण कानून 1990, उसको ये अमेंड करेगा, उसमें संशोधन करेगा। अब ये क्या है, जो जंगल संरक्षण कानून यानी कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980, ये एक ऐसा कानून है जो भारत के जितने भी जंगल है, फॉरेस्ट है, उसको बचाता है, उसको प्रोटेक्ट करता है, उसको संरक्षण करता है और भारत की सरकार जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसको पावर देता है कि फॉरेस्ट को, हमारे भारत में जितना भी फॉरेस्ट है उसको रेगुलेट करे और जंगल के जो संसाधन है, फॉरेस्ट के रिसोर्स है, टिम्बर से लेकर, टिम्बर हो गया या बम्बू हो गया, उससे लेकर कोल और मिनरल्स तक के जो रिसोर्स उससे निकलते हैं उसको रेगुलेट करे ताकि जो इंडस्ट्री है उससे उसको बचाया जा सके और जो फॉरेस्ट ड्वेलिंग है उससे उसको रेगुलेट कर सके, ठीक है। तो यही फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 का मेन उद्देश्य था।
इस एक्ट का। अब देखिए क्या है, इसके अलावा भी फॉरेस्ट राइट एक्ट भी है हमारे भारत में, जो वहाँ पर रह रहे ट्राइबल्स यानी जंगल में रह रहे ट्राइबल्स हो गया, और फॉरेस्ट डुवेलर्स डिपेंडेंट जो है फॉरेस्ट पे उसके लाइवलीहुड के को प्रोटेक्ट करने की बात करता है। तो दो एक्ट यहाँ पर बताया गया, एक एक्ट जो है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 जो कि जंगल की, जंगल को प्रोटेक्ट करने की बात करता है, जंगल को संरक्षण देने की बात करता है और केंद्र सरकार को पावर देता है कि वो जंगल के संरक्षण में, जंगल के जो संसाधन है उसको रेगुलेट करे, उस पर पॉलिसी वगैरह बनाए ताकि उसका दोहन ना हो और जंगल बर्बाद ना हो। ये सब उद्देश्य से फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 लाया गया। उसके बाद फॉरेस्ट एक्ट भी है जो कि जंगल में रह रहे ट्राइबल्स हो गया और जंगल पर जो निर्भर जो लोग हैं उनके अधिकारों की बात करता है। अब देखिए ये जो एक्ट है फॉरेस्ट कंजर्वेशन अमेंड जो एक्ट है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 है, वो काफ़ी हमारे देश में जंगल को बचाने में काफ़ी योगदान दिया। कैसे दिया, देखिए यहाँ पर डेटा दिया गया है कि उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर 1975 के बीच में, यानी कि जब एक्ट नहीं आया था, यानी कि भारत की आज़ादी के बाद उन्नीस सौ इक्यावन में से 1975 के में जब एक्ट नहीं आया था, उस दौरान चार मिलियन हेक्टेयर्स जो जंगल है उसको काट करके नॉन फॉरेस्ट्री पर्पस यानी जो गैर, जो कह सकते हैं फॉरेस्ट्री में गैर जंगल कार्य जो हो गया उसमें लगा दिया गया। कुल मिला के ही ध्यान दो कि 1951 से लेकर 1975 के बीच में चार मिलियन जो हेक्टेयर ज़मीन है उसको काटा गया, उसको हटा दिया, जंगल को उजाड़ दिया गया। लेकिन वही जब ये कानून आया 1980 में, ये जब कानून आया उसके बाद दो हज़ार तेरह तेईस तक के डेटा को देखें तो पता चला कि इसके आने के बाद मात्र वन मिलियन हेक्टेयर का ही जो ज़मीन है वो डाइवर्ट हुआ। तो इस प्रकार से पता चलता है कि ये जो forest conservation amendment, forest conservation act जो है वो काफ़ी कारगर हुआ साबित। तो अब जो है इसमें सरकार कुछ कुछ बदलाव करने जा रही है। देखिए और भी चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई है कि यहाँ पर जो प्रोटेक्शन दिया गया है, प्रोटेक्शन जो दिया गया है उसको सिर्फ जंगल को दिया गया है। यहाँ पर जंगल को सिर्फ फॉरेस्ट को जो ही यहाँ पर क्या किया गया है, प्रोटेक्शन दिया गया। जो पुराना जो एक्ट था जिसमें फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 कहता है उसमें सिर्फ जंगल को ही संरक्षण दिया गया है, ठीक है, और जंगल का डेफिनेशन वहाँ पर अलग है। तो एक सुप्रीम कोर्ट के पास केस गया था वही जंगल को लेकर कि जंगल के जो, आ, जो किसको काउंट करेंगे जंगल को। तो सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस सौ छियानवे में एक गोदावर्मन तिरुमलपड़ केस था, उसमें ये जजमेंट दिया कि कोई भी area under it even area not formally notified as a forest but conforming to the dictionary meaning of forest were protected. उस जो जजमेंट था सुप्रीम कोर्ट के उन्नीस सौ छियानवे में, उसमें कहा गया कि जो एक्ट के अंतर्गत जो फॉरेस्ट का डेफिनेशन है सिर्फ उसी को प्रोटेक्ट नहीं करना है, उसके अलावा जो जंगल का डिक्शनरी मीनिंग है उसके अंतर्गत भी जो फॉरेस्ट आते हैं <coughs> सॉरी, उसको भी प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो गोदावर्मन थिरु मुलपड़ जो केस था वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है सुप्रीम कोर्ट का उन्नीस सौ छियानवे का केस में। उस जो फॉरेस्ट एक्ट है उसको थोड़ा सा इलाबोरेट किया गया, उसमें एक्स्ट्रा प्रावधान डाले फॉरेस्ट का प्रोटेक्शन को लेकर। तो उसमें क्या कहा गया, उसमें यही कहा गया कि फॉरेस्ट जो डेफिनेशन जो मेंशनड है किसमें, एक्ट में, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 में मेजर जो मेंशन है, उसके अलावा जो डिक्शनरी मेंशन, डिक्शनरी मीनिंग होता है फॉरेस्ट का, उसको भी हम लोग क्या करना है, मानना है फॉरेस्ट, और उसको भी जंगल बचाना है, ठीक है। तो ये था उस जजमेंट के केस में। उसके बाद देखिए क्या इंडिया का फॉरेन पॉलिसी, इंडिया का जो फॉरेस्ट पॉलिसी है, फॉरेस्ट पॉलिसी फॉरेन नहीं फॉरेस्ट पॉलिसी, जंगल का जो नीति है जो कि उन्नीस सौ अठासी में आया गया था, वो कहता है कि इंडिया में कम से कम जो है एक तिहाई, एक तिहाई यानी तैंतीस परसेंट के आसपास जो है पूरे भारत का ज्योग्राफिकल एरिया का तैंतीस परसेंट जंगल होना चाहिए, इस ये नीति कहता है। लेकिन अगर हम लोग अभी इसकी वास्तविकता देखें तो हमारे पास मात्र इक्कीस परसेंट का ही ऐसा है, तैंतीस परसेंट होना चाहिए, हमारे पास कितना है मात्र इक्कीस परसेंट है। उसमें भी आ, इसमें भी अगर हम लोग जो ट्री जो है रिकॉर्डेड फॉरेस्ट, जो जंगल का जो फॉरेस्ट है उसको आ, जो रिकॉर्डेड है, प्लांटेशन है, ऑर्चर्ड है, उसको अगर रिकॉर्डेड वाला जो है उससे हटा के और भी ट्री कवर से जोड़े तो भारत में मात्र चौबीस परसेंट का ही जो फॉरेस्ट एरिया या फिर कह सकते हैं ट्री कवर देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर कहा गया है। तो कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पर मेंशनड हैं जिसके आधार पर कुछ अमेंडमेंट लाने की बात कर रही है। तो जैसे कि यहाँ पर हम लोग सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट देखिए उसमें जो फॉरेस्ट का डेफिनेशन को लेकर और जो जंगल का जो कमी है, यानी कि जो थर्टी थ्री परसेंट जंगल होना चाहिए हमारे देश में, लेकिन उतना ना हो के बहुत कम है। तो ये सबको ध्यान में रखते हुए फॉरेस्ट मिनिस्ट्री, जो एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री है, उन्होंने कुछ अमेंडमेंट की बात कही। तो यही सब बात को कहते हुए और साथ साथ अगर हम लोग जंगल बढ़ा दें तो हमारा जो कमिटमेंट है कार्बन सिंक का, जो हम लोगों ने कमिटमेंट किया है वो भी पूरा हो जाए। ये सबको ध्यान में रखते हुए जो एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री है जो उस अमेंडमेंट को लाने का प्रयास कर रही है। अब देखिए इस अमेंडमेंट में कहता क्या क्या है इस अमेंडमेंट में, तो हम लोगों ने बैकग्राउंड देख लिया कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट क्या है, कैसे ये क्या करता है, और इससे कुछ कुछ लीगल बैकग्राउंड भी हम लोगों ने देख लिया। उससे हम लोगों को पता चला क्या ज़रूरी है एनवायरनमेंट एक्ट में अमेंडमेंट को लेकर। अब देखिए अमेंडमेंट में क्या किया गया। अमेंडमेंट में सबसे पहली बात तो एक प्रियम्बल जोड़ा गया, ठीक है, inserting a preamble that underlines India's commitment to preserving forest, their biodiversity and tackling challenges from the climate change, ठीक है। पहला काम ये किया गया, एक प्रियम्बल जोड़ा गया जिसमें बोला गया कि इंडिया का कमिटमेंट जो है वो जंगल को बचाने को लेकर, उसके बायोडाइवर्सिटी को लेकर और क्लाइमेट चेंज को टैकल करने का जो चुनौतियाँ उसको लेकर एक प्रियम्बल जोड़ा गया। साथ साथ जो जो ये एक्ट है उसके नाम को बदला गया। उसका नाम क्या है? वन संरक्षण एवं संवर्धन अधिनियम, ये उसका नाम दिया गया, ठीक है, जो कि ट्रांसलेटेड फॉर्म है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एंड ऑगमेंटेशन, मतलब उसको उसका नाम बदल के हिंदी में क्या किया गया है? वन संरक्षण एवं संवर्धन अधिनियम, ठीक है, ये नाम दिया गया है उस एक्ट को। तो इस एक्ट का जो नाम है उसको लेकर ही बहुत सारे लोगों को आपत्ति है, क्योंकि बोला जा रहा है कि संस्कृत शब्द है और इसमें बहुत सारा मतलब निकलता है, स्पष्ट नहीं है, मतलब स्पष्ट नहीं है, इसको जो मतलब बताया गया नाम है स्पष्टता नहीं है, इसको लेकर बहुत सारे इसके नाम को लेकर भी ऑब्जेक्शन कर रहे हैं। तो ये दूसरा अमेंडमेंट किया गया। और पहला उसका नाम क्या था, इस एक्ट का नाम था फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट, इसका नाम था। अब इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया, इसका नाम कर दिया गया वन संरक्षण एवं संवर्धन अधिनियम, इसका नाम कर दिया गया। उसके बाद साथ साथ में और भी बहुत सारे अमेंडमेंट हैं। ये जो नया अमेंडमेंट है ये कहता है कि Act would only apply to the land notified in any government record as a forest on after 1980। क्या ये एक्ट जो है, नया जो अमेंडमेंट एक्ट आएगा, अमेंडमेंट के द्वारा ये जो फॉरेस्ट एक्ट उसी पे नोटिफाइड होगा, उसी पे लगेगा जो गवर्नमेंट रिकॉर्ड में फॉरेस्ट दर्ज है। गवर्नमेंट रिकॉर्ड में फॉरेस्ट दर्ज है कब, 1990 तक, 1990 को या फिर 1990 के बाद से जो फॉरेस्ट रिकॉर्डेड है उसी पे होगा लागू, ठीक है। और उसके बाद उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ अस्सी और छियानवे के बीच में जो नोटिफाइड, जो लीगली डाइवर्ट किया गया था, it if notified forest land was legally diverted between 1980 and 96 for non forestry purpose the forest commission would not act and would not apply, ठीक है। यहाँ पर यह भी कहा गया कि जो नोटिफाइड फॉरेस्ट लैंड को लीगली कन्वर्ट किया गया है नाइनटीन एट्टी से लेकर छियानवे के, लेकिन उन्नीस सौ नब्बे से छियानवे के बीच में जो कन्वर्ट किया गया है फॉरेस्ट लैंड को नॉन फॉरेस्ट पर्पस पे, तो वहाँ पर भी अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख के लगता है कुछ हद तक कि जो गोवा गोदावर्मन जो केस था उसको कुछ हद तक डाइल्यूट करने की बात कर रहे हैं। अब देखिए क्या अमेंडमेंट, जो नया जो अमेंडमेंट है, अमेंडमेंट जो नया अमेंडमेंट है, बाकी डिटेल से ही क्लियर होगा, ठीक है। अब देखिए क्या नया जो अमेंडमेंट तीसरा जो पॉइंट है वो ये है कि बात करता है कि फॉरेस्ट लैंड जो 100 किलोमीटर इंटरनेशनल बॉर्डर के अराउंड जो 100 किलोमीटर एरिया है, 100 किलोमीटर एरिया है, उसका जो फॉरेस्ट होगा और जो उसका इस्तेमाल अगर गवर्नमेंट करना चाहिए स्ट्रैटेजिक प्रोजेक्ट के लिए जो कि नेशनल इंपॉर्टेंस का होगा, या फिर कोई भी सिक्योरिटी या डिफेंस प्रोजेक्ट चल रहा है उसका 5 से लेकर 10 हेक्टेयर के बीच का लैंड में ये जो एक्ट अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। मतलब इंटरनेशनल बॉर्डर के 100 किलोमीटर का एरिया जहाँ पर कुछ नेशनल इंपॉर्टेंस <coughs> वाला स्ट्रैटेजिक प्रोजेक्ट बनना है, ठीक है, उस जगह पे, या फिर कोई ऐसा भी ज़मीन जहाँ पर क्या है ना सिक्योरिटी और डिफेंस प्रोजेक्ट चल रहा है, उसके 5 से 10 हेक्टेयर के आसपास का जो एरिया जहाँ पर जंगल वगैरह है वहाँ पर ये फॉरेस्ट कानून काम नहीं करेगा। तो इसको लेकर भी बहुत सारे जो पोजिशन लीडर हैं उन्होंने आपत्ति दर्जाया।
आपत्ति दर्ज कराया कि <clears throat> कि अगर ये जो एरिया है इंटरनेशनल बॉर्डर वाला एरिया, वो बहुत सारा ऐसा एरिया है जो हिमालयन एरिया, हिमालयन रीजन पे या फिर हिली रीजन पे, फॉरेस्ट रीजन पे जो काफ़ी बायोडाइवर्सिटी रखती है उस एरिया पे, तो उस एरिया को भी, जंगल को ये नेशनल इंपॉर्टेंस बोलकर काट देंगे या उजाड़ देंगे या ख़त्म कर देंगे, जो कहना है ये उनका अपोजिशन का बात कहना है। अब देखिए क्या <clears throat> अब इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री जो है उसमें कहती है कि प्राइवेट जो पार्टीज़ जो है वो अपना प्लांट डेवलप करना चाहती है, जो डिग्रेडेड फॉरेस्ट है या उसको रिस्टोर करना चाहती है, तो ये जो एक्ट है ना उसको ये अधिकार नहीं देता है, क्योंकि प्राइवेट प्लांटेशन और जो रिफॉरेस्टेड जो पीस ऑफ लैंड है वो ऑफिशियली मार्क नहीं हो पाता है इस एक्ट के द्वारा। तो उनको कुछ आ, आ, मतलब इंसेंटिवाइज करने के लिए, प्लांट का प्राइवेट प्लांटेशन को बढ़ावा देने के लिए, ताकि जो हम लोग जो टारगेट लेके चल रहे हैं थ्री बिलियन टन का कार्बन सिंक करेंगे 2030 तक, उसमें ये अड़चन है, उसमें बाधा आता है ये प्राइवेट पार्टीज़ को प्लांटेशन से रोकने के लिए। तो ये सबको ध्यान में रख के जो पेरिस एग्रीमेंट के लेकर जो कमिटमेंट है, वही जो थ्री बिलियन टन का कार्बन सिंक करने के लिए, उसमें ये अड़चन हो रहा है, इस वजह से इसमें हम लोग बदलाव करने की बात कर रहे हैं। उसके बाद ये जो इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री है और सेंट्रल गवर्नमेंट ये भी कहती है कि बहुत सारे स्टेट क्या करते हैं, जो फॉरेस्ट जो लैंड है उसको टुकड़े टुकड़े में बहुत सारे कंपनियों को, माइनिंग को बेच देती है, जो कि एक्ट में मना ही है। तो जिसकी वजह से इसको सॉल्यू मतलब इसको ऐसा सॉल्यूशन निकाला जा रहा है कि इस तरह का प्रावधान इस तरह ना करे और जो जंगल का गलत इस्तेमाल ना हो, जो इंडस्ट्रियल जो है उसके लिए या फिर और भी चीज़ों के लिए गलत इस्तेमाल ना हो और फॉरेस्ट को फॉरेस्ट बनाए रखे जाने के लिए ये सब हम लोग कर रहे हैं। <clears throat> अब देखिए क्या है, तो यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स, जो अमेंडमेंट जो बातें कही गई, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें जो कही, उसको यहाँ पर हमने चर्चा कर ली। अब देखिए इसका अपोजिशन क्या आ रहा है, लोग इसको अपोज, इसको हाँ माफ़ करिएगा, हाँ अब देखिए क्या है कि लोग इसको अप, अपोज क्यों कर रहे हैं, इसके अपोज क्यों कर रहे हैं, तो उसको हम लोग जानने के पहले हम लोग जान लेते हैं कि जॉइंट पार्लिया कमेटी जो कमेटी बनाया गया जो इसको रिव्यू कर रही थी, उसमें थर्टी वन मेंबर्स थे, उसमें से अठारह मेंबर जो थे वो भारतीय जनता पार्टी से थे, ठीक है। और यूजुअली जो है बिल्स को स्टैंडिंग कमेटी और सिलेक्शन कमेटी के पास भेजा जाता है इन्वेस्टिगेट करने के लिए, जितना भी स्टेक होल्डर है उनसे चर्चा करके रिव्यू लेने के लिए ऐसा करा जाता है। तो फाइनल रिपोर्ट जो है वो टेबल होना बाकी है, लेकिन फिर भी जो द हिंदू के पास इसका वर्सन, ड्राफ्ट वर्सन था जो दिखा मिला उनको, उसी के आधार पर चीज़ें बात कही गई। और इसमें जो जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी है उसके ही छः मेंबर जो थे, जो कि बेसिकली अपोजिशन पार्टी से थे, कांग्रेस से है, तृणमूल कांग्रेस से है, द्रविड़ मुनेत्र कज़गम से है, डी एम के से है। तो ये तीन जो पार्टियां हैं उनके छः मेंबर के द्वारा यहाँ पर अपोजिशन किया गया। और अमेंडमेंट जो है वो जून 2022 से ही पब्लिक डोमेन में है और पब्लिक डोमेन से बहुत सारा कमेंट और भी जो लोगों से रिव्यू है वो मांगा जा रहा है, फीडबैक उन पर चर्चा के लिए रखा गया टेबल पे। तो जॉइंट पार्लियामेंट कमेटी उसको फाइनल कर चुकी है, उसको टेबल पर आ, मतलब रिपोर्ट को टेबल करना बाकी है। हाँ, तो हम लोग बात कर रहे थे ऑब्जेक्शन को बात कर रहे थे। तो पहला ऑब्जेक्शन ये है, जैसा कि बताया गया कि 100 किलोमीटर का जो दायरा है इंटरनेशनल बॉर्डर के आसपास का 100 किलोमीटर का दायरा है, जो कि नेशनल इंपॉर्टेंस का स्ट्रेटेजिक प्रोजेक्ट होगा, वहाँ पर ये एक्ट लागू नहीं होगा। तो जो अपोजिशन वाले ये कहते हैं कि जो एग्जाम्पशन जो दिया गया फॉरेस्ट को उस एरिया पे, वहाँ पर हिमालयन वाला या फिर ट्रांस हिमालयन या फिर नॉर्थ ईस्टर्न रीजन आता है, तो क्या करेंगे तो कि वो स्ट्रैटेजिक लोकेशन नेशनल इंपॉर्टेंस बोलकर जो बिना कोई असेसमेंट और मिटिगेशन प्लान के वहाँ पर अगर डेवलपमेंट होगा, वहाँ पर अगर कुछ कंस्ट्रक्शन होगा तो जो इकोलॉजी है उसको ये नुकसान पहुँचा सकते हैं, क्योंकि वो एरिया जो हिमालयन और trans Himalayan north eastern region जो है वो जियोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया है, बायोडाइवर्सिटी है जो एक्सट्रीम वेदर को क्रिटिक ट्रिगर कर सकती है। ये एक अपोजिशन के द्वारा रीज़न दिया गया। उसके बाद रीज़न दिया गया कि जो रेस्ट्रिक्शन दिया गया है लेजिस्लेशन का कि वो अप्लाई होगा वैसे ही एरिया में जो फॉरेस्ट एक्ट आने का पच्चीस अक्टूबर उन्नीस सौ अस्सी के बाद का उससे उस समय या उसके बाद का जो रेस्ट्रिक्शन दिया गया है, उससे क्या होगा कि वो बहुत सारे ऐसे एरिया छोड़ देंगे जिससे लोग जो है और भी फॉरेस्ट लैंड है या फिर डाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है उसको बेच सकते हैं जो उसके बाद में है, यानी कि जो रेस्ट्रिक्शन के बाद वाला जो है उसमें वो लोग बेच सकते हैं, नॉन फॉरेस्ट्री पर्पज़ के लिए डाइवर्ट कर सकते हैं, क्लियर कर सकते हैं। तो ये एक रीज़न दिया गया। दूसरा रीज़न ये दिया गया कि वही जो उसका जो नाम है वन संरक्षण एवं संवर्धन अधिनियम जो नाम है वो सांस्कृतिक नाम है, सांस्कृतिक नाम है, सांस्कृतिक टर्मिनोलॉजी है जो कि थोड़ा सा अस्पष्ट है, ठीक है, अस्पष्ट है, तो इस वजह से लोगों को ऑब्जेक्शन है थोड़ा नाम को लेकर। उसके बाद कुछ कुछ ऑब्जेक्शन ये भी दिया जा रहा है कि जो गोदावर्मन जजमेंट है उसको ये डाइल्यूट कर रहा है और ये ऑब्जेक्शन है। उसका साथ साथ ये भी ऑब्जेक्शन दिया गया कि जो फॉरेस्ट कंजर्वेशन जो होता है वो दोनों के डोमेन में आता है, सेंटर और स्टेट के डोमेन में आता है, जो कि कंकरेंट कंकरेंट लिस्ट में आता है। फॉरेस्ट जो होता है फॉरेस्ट कंजर्वेशन का काम कंकरेंट लिस्ट में आता है। जो एक्ट जो नया बनाया जा रहा है वो पूरी तरह से ज़्यादा से ज़्यादा टिल्ट सेंट्रल गवर्नमेंट के तरफ कर देना, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट को ज़्यादा पावर दे दे रहा है ये नया एक्ट। तो इसके वजह से भी बहुत सारे जो अपोजिशन लीडर है उनको आपत्ति है, ठीक है। तो ये था आपका किस वजह से लोग आपत्ति कर रहे हैं इस एक्ट को। अब हम लोग जानते हैं कि मिनिस्ट्री क्या रिस्पॉन्ड करे। तो जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी में ये का जो रिपोर्ट है वो पार्लियामेंट में टेबल होना है और मानसून सीजन में इसका बारे में चर्चा होगा, ठीक है, डिबेट होगा। और इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री ने जो इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन है और भी जो रीजन है उसको लोगों के सामने रखा। उसमें उन्होंने ये कहा कि गोदावर्मन जजमेंट को हम लोग डाइल्यूट नहीं कर रहे हैं, इसमें बहुत सारे ऐसे प्रोविज़न हम लोग डाल रहे हैं जो कि जो मिसयूज़ होने से, जो लैंड का, जो जंगल का मिसयूज़ होने से बचाने के लिए हम लोग ऐसा कर रहे हैं। और ये बहुत सारे चीज़ें बोली गई है कि जो हम लोग ने एग्जाम्पशन दिया है वो सिर्फ ऐसे ही एग्जाम्पशन नहीं दिया जाए, जनरल जेनरिक एग्जाम्पशन नहीं है कि किसी को भी हम लोग नेशनल इम्पोर्टेंस का प्रोजेक्ट बोल के, स्ट्रैटेजिक प्रोजेक्ट बोल के उसको हम लोग वहाँ पर जंगल काटने दे देंगे। हम लोग वहाँ पर वो स्पेसिफिक रेस्ट्रिक्शन लगा के स्पेसिफिक लीनियर प्रोजेक्ट को ही हम लोग यहाँ पर एग्जाम्पशन देंगे, सभी को नहीं देंगे। और जो प्राइवेट एंटिटीज़ है उसको इसमें शामिल होने से रोका गया, रेस्ट्रिक्ट किया गया, उसमें प्राइवेट एंटिटीज़ इसमें शामिल नहीं है। तो ये सब बात कही है कि मतलब रिस्पॉन्ड करी है कि आप जो ऑब्जेक्शन दे रहे हैं उसको हम लोग ध्यान दे रहे हैं, उस पर वो आपका जो ऑब्जेक्शन है वो गलत है, क्योंकि आप जो कह रहे हैं इंटरनेशनल बॉर्डर पे ऐसा ऐसा हो जाएगा तो बहुत सारा इलीगल कंस्ट्रक्शन और भी कंस्ट्रक्शन होगा जो इकोलॉजी को हार्म करेगा। तो वो कह रहे हैं कि नहीं, हम सभी को वहाँ पर प्रोजेक्ट बनाने को आ, जो, जो, जो क्या बोलता है आदेश है या फिर कह सकते हैं मंजूरी वो नहीं देंगे, वैसे ही प्रोजेक्ट को देंगे जो रियली में इम्पॉर्टेंट होगा और प्राइवेट सेक्टर को हम वहाँ पर उस जंगल का इस्तेमाल करने के लिए नहीं देंगे। तो ये सब जो मिनिस्ट्री की तरफ से रिप्लाई आया। अब देखिए क्या, तो ये तो हम लोगों ने खबर देख लिया क्या इशू था। तो उम्मीद है आप लोगों को यहाँ पर जो फॉरेस्ट कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल है उसका जो कंट्रोवर्सी है उसको लेकर आपको यहाँ पर क्लियर हुआ होगा, मैटर क्या है, गेम क्या है, वो क्लियर हुआ होगा। अब आते हैं हम लोग <clears throat> सॉरी, अब आते हैं हम लोग नया जो दूसरा जो न्यूज़ है जिसमें हम लोग जीएसटी को लेकर बात करने वाले रहे थे कि ऑनलाइन गेमिंग को लेकर जो मिनिस्ट्री है, फाइनेंस मिनिस्ट्री, उनके द्वारा इस पर six twenty eight percent twenty eight percent का जीएसटी लगाया गया। तो इस पर हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं। चलिए तो देखिए गेम क्या है, मतलब सिनेरियो क्या है, अभी तक कहानी क्या है। तो कुछ दिन पहले, शायद दो तीन दिन पहले जीएसटी काउंसिल का मीटिंग हुआ था, फिफ्टीथ जीएसटी काउंसिल का मीटिंग हुआ। उसमें फाइनेंस मिनिस्ट्री ने काफ़ी कुछ निर्णय लिया। उसमें एक निर्णय ये भी था कि ऑनलाइन गेमिंग जो है, ऑनलाइन गेमिंग है उसमें हम लोग 28 परसेंट का टैक्स लगाएंगे, 28 परसेंट का फुल फुल फेस वैल्यू पर टैक्स लगाएंगे। ये फुल प्लेस फेस वैल्यू पर टैक्स लगाएंगे 28 परसेंट का क्या था बताता हूँ। पहले 18 परसेंट का टैक्स लगता था, लेकिन वो फुल फेस वैल्यू पर नहीं लगता था, अब 28 परसेंट पे लगता है। इस पे हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। तो निर्मला सीतारमन जी के द्वारा कहा गया कि ये जो आइडिया है इंडस्ट्री को नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं है, ठीक है, ये नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं है, आ, ये नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं है। और बोले कि ये एक नैतिक जिम्मेदारी बनता है। क्या ये जो इंडस्ट्री है, यानी कि जो गेमिंग का इंडस्ट्री है, वो एसेंशियल गुड से से ज़्यादा ज़रूरी है क्या? मतलब ये हम लोग ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, ये एक इम्पॉर्टेंट एसेंशियल गुड्स नहीं है। यही कहने का बात कही जा रही थी कि एसेंशियल गुड्स ये उसके अंतर्गत नहीं आता है, इसमें हम लोग टैक्स लगाएंगे कि एसेंशियल गुड नहीं है। और जो सरकार जो कुछ हद तक इसमें जो इलीगलिटीज़ है, इरेगुलरिटीज़ है, उसको कम करना चाहती है और साथ साथ जो टैक्स है, रेवेन्यू है, वो बढ़ाने के लिए ऐसा ऐसा बात करी। तो देखिए अभी यहाँ पर बात क्या है और साथ साथ कर रही है कि जो मैकेनिज़्म लाया गया ताकि जो ट्रांसपेरेंसी है उसको सही किया जा सके और जो कॉम्प्लेक्सिटी है जीएसटी को लेकर इस जगह पे, उसी के लिए ऐसा लाया गया है। अब देखिए क्या है जो टैक्सेशन का जो सिस्टम है क्या है बता रहा हूँ। सिंपल लैंग्वेज में यहाँ पर द हिंदू में समझाने की कोशिश किया गया, उसी को मैं इलाबोरेट कर रहा हूँ। देखिए जो गे-, गेमिंग प्लेटफॉर्म है, ऑनलाइन गेमिंग प्लेटफॉर्म है, वो क्या करती है ना, जितने भी यूज़र हो उसमें जो गेम में पार्टिसिपेट करेंगे उस पर एंट्री फ़ीस लेती है। मान लीजिए कि सौ रुपये एंट्री फ़ीस लेती है, उसमें से सौ रुपया में प्लेटफॉर्म क्या करती है, अपने प्लेटफॉर्म को चलाने के लिए और भी चीज़ों को करने के लिए उसमें कुछ कुछ पैसे को काटती है। <clears throat> ठीक है, एंट्री फीस जो मिलता है उससे वो काटती है, उसको हम लोग बोलते हैं gross gaming revenue, gross revenue, gross gaming revenue के रूप में काट लेती है। <clears throat> ठीक है, ग्रॉस गेमिंग रेवेन्यू के रूप में वो प्लेटफॉर्म काटती है। बाकी जो पैसा बचता है उसको जो प्राइज प्रोवाइड कराया जाएगा उसमें प्राइज पूल में डाल देती है। तो प्राइज पूल में जो पैसा गया वो तो प्राइज में जाएगा, वो, वो तो गेमिंग प्लेटफॉर्म के पास नहीं जाएगा। तो गेमिंग प्लेटफॉर्म जो अपने मेंटेनेंस के लिए वो जो पैसा रखती है उसको बोलते हैं ग्रॉस गेमिंग रेवेन्यू, यानी कि जी जी आर नाम दिया गया, ठीक है। अब क्या है कि मान लीजिए कि सौ रुपया में उन्होंने बीस रुपया जी जी आर काटा, ठीक है, जी जी आर रखा, सौ रुपया मिला, उसमें से बीस रुपया उन्होंने जी जी आर के रूप में यानी कि अपने काम के लिए रखा, ठीक है, गेमिंग प्लेटफॉर्म ने, ग्रॉस, इसको ग्रॉस गेमिंग रेवेन्यू बोल रहे हैं। और अस्सी जो रुपया है वो पूल में लगा दिया, मतलब पूल कर दिया प्राइज के लिए। अब क्या है, अभी तक होता था कि जो जी जी आर है यानी कि बीस परसेंट, उसी में से अठारह परसेंट गवर्नमेंट टैक्स लेती थी। तो बीस का अठारह परसेंट कितना टैक्स बन गया, मतलब थ्री पॉइंट सिक्स रुपीज़ टैक्स बन गया, ठीक है, थ्री पॉइंट सिक्स। ये सिर्फ समझाने के लिए गया है, ऐसा नहीं है, ठीक है। अमाउंट बिग अमाउंट, बड़े बड़े अमाउंट में होता है, समझाने के लिए छोटा अमाउंट सौ लिया गया, ठीक है। तो थ्री पॉइंट सिक्स रुपीज़ का टैक्स पड़ा। अब क्या है, नया प्रोविज़न ये है कि टैक्स आपको ये जी जी आर पे नहीं लगेगा, टैक्स आपका सौ रुपया जो एंट्री फीस लिए है ना उसमें लगेगा। सौ रुपये का एंट्री फीस में आपको अट्ठाईस परसेंट का टैक्स लगेगा। देखिए यहाँ पर दो जगह पे ये जो, जो का मतलब डिसीजन है, निर्णय है, वो हट कर रहा है। पहला तो टैक्स स्लैब बढ़ाया गया, अठारह परसेंट किया गया, अट्ठाईस से सॉरी अठारह से अट्ठाईस किया गया। दूसरी जगह पहले जीजीआर पे लगता था, अब कहाँ लगने लगा, फेस वैल्यू पे लगने। तो अब जो है टैक्स जो गवर्नमेंट को कितना देना पड़ रहा है कंपनियों को, अट्ठाईस रुपया टैक्स देना पड़ रहा है, जहाँ पहले थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट देना पड़ता था। तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि जो जो कंपनियाँ वो ये कह रही है कि इससे ये है कि सबसे पहली बात तो हम लोगों को टैक्स ज़्यादा देना पड़ रहा है, ठीक है। दूसरी बात ये है कि जो प्राइज जो हम लोग देते थे, प्राइज पूल का जो अमाउंट है अब घट जाएगा, ठीक है। पहले अस्सी रुपया के आसपास हम लोग प्राइज पूल करते थे, तो अब जब अट्ठाईस अट्ठाईस रुपया हम लोग टैक्स ही देंगे, अट्ठाईस रुपया टैक्स ही देंगे, तो प्राइज पूल तो ऑटोमेटिक काफ़ी कम जाएगा, अस्सी से तो कम होगा ही। वैसे ही अगर मान लीजिए कुछ बचेगा नहीं भी प्लेटफॉर्म को अट्ठाईस, अगर सौ में अट्ठाईस घटा दें तो कितना बच रहा है, वो अराउंड आपका बहत्तर रुपया बच रहा है। तो बहत्तर रुपया कुछ ना रख के भी बहत्तर रुपया ही पूल करा जा सकता है, तो पूल मनी भी घटा, और तो बहत्तर रुपया तो पूल नहीं करेंगे, उससे कम ही करेंगे, तो पूल अमाउंट कमा है, जिससे नुकसान हो सकता है गेमिंग इंडस्ट्री को। यही सब बात किया गया। उसके अलावा इंडस्ट्री ये भी बोलते हैं, इंडस्ट्री के जो गेमिंग इंडस्ट्री के लोग ये भी बोलते हैं, वो तो ठीक है, उसके बाद कोई व्यक्ति अगर अमाउंट यहाँ से जीत के गया, अगर अमाउंट वहाँ से जीत गया तो गवर्नमेंट उस जीते हुए अमाउंट पर भी तीस परसेंट का टैक्स लगाती है, तीस परसेंट का टैक्स लेती है फाइनल विनिंग पे। तो ये टैक्सेशन काम कर रहा है, ऐसे बैकग्राउंड समझ में आया होगा कि कैसे टैक्सेशन जो जीएसटी को, जो ऑनलाइन गेमिंग का जीएसटी का काम कैसे चल रहा है, क्या इशू है, यहाँ पर पूरी तरह से क्रस्क में समझाया गया। अब देखिए क्या है, अब इसमें बात क्या, कंसर्न क्या क्या है। एक कंसर्न तो यहाँ पर दो तीन कंसर्न तो टैक्सेशन सिस्टम के आधार पर ही बताया गया कि पहला तो है कि टैक्स का स्लैब ज़्यादा बढ़ जाने से जो कंपनियों को ज़्यादा टैक्स देना पड़ रहा है उसके पास कुछ नहीं बच रहा है, जिसकी वजह से पूल अमाउंट घट रहा है, और जो फाइनल अमाउंट जो होता है, जो व्यक्ति जीत कर जाता है, उसमें भी गवर्नमेंट को पैसा ज़्यादा देना, पैसा टैक्स के रूप में देना पड़ता है। अब देखिए इसके अलावा क्या क्या कंसर्न है। एक मलय कुमार शुक्ला जो सेक्रेटरी है इंडस्ट्री बड़ी ई गेमिंग फेडरेशन के सेक्रेटरी है, वो कहते हैं कि ये जो है एक्सट्रीमली अनफॉर्चुनेट है। वो कहते हैं कि टैक्स बर्डन जो है सिर्फ रेवेन्यू कम नहीं कर रहा है, साथ साथ गेमिंग इंडस्ट्री का जो ब्लैक मार्केट है उसको ऑपरेट करने के लिए एक अपॉर्चुनिटी दे रहा है कि ब्लैक मार्केट अगर, क्योंकि टैक्स रेवेन्यू को बचाने के लिए लोग जो है दूसरे सहारा लेंगे और ब्लैक मार्केट को बूस्ट कर सकता है, और साथ साथ जिससे इंडस्ट्री का इमेज ख़राब होगा और जो काफ़ी लॉन्ग समय में जो इंडस्ट्री है वो सर्वाइव नहीं कर पाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक कंसर्न दिया दिया गया इनके द्वारा। दूसरा बात ये कहा गया कि अगर हम लोग ग्रोथ ट्रैजेक्टरी देखें गेमिंग इंडस्ट्री के थ्रू, जो कि एक डेटा पब्लिश हुआ है रिपोर्ट के द्वारा, जो कि अप्रैल 2023 में पब्लिश हुआ था, उनके रिपोर्ट के अनुसार, रिपोर्ट क्या किनके द्वारा दिया गया था, तो कंसल्टिंग फर्म है जिसका नाम है डिलॉयट और federation of India Indian fantasy sport, ठीक है। ये दोनों ऑर्गेनाइजेशन जो कंसल्टिंग फर्म है उनके डेटा, उनके रिपोर्ट के अनुसार इंडस्ट्री जो है वो ग्रो कर रहा था थर्टी वन परसेंट के अराउंड, यानी कि जो कि सिक्स थाउजेंड एट छः हज़ार आठ सौ करोड़ का बिजनेस हुआ था फाइनेंशियल ईयर 2022 में। और एस्टिमेट किया गया था कि 2027 तक ये इंडस्ट्री जो है ना वो पच्चीस हज़ार दो सौ चालीस करोड़ का हो जाएगा। काफ़ी मतलब ग्रोथ का टारगेट किया गया था। लेकिन अब जो है जो कि इंडस्ट्री जो Indian Economy में भी ज़्यादा योगदान निभाता है, ऐसा बोला गया कि Indian Economy में भी कंट्रीब्यूशन जो है गेमिंग इंडस्ट्री का काफ़ी ज़्यादा है। ठीक है, गेमिंग इंडस्ट्री ने जो पंद्रह हज़ार करोड़ का जो एफडीआई है वो अट्रैक्ट किया था फाइनेंशियल ईयर 2022 में। ठीक है, और एक्सपेक्ट था कि सत्ताईस तक जो है पच्चीस हज़ार करोड़ का एफडीआई इंडिया में ले आया, यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को भी अट्रैक्ट करने में गेमिंग इंडस्ट्री का काफ़ी योगदान था। तो ये इकोनॉमी में योगदान दे रहे हैं और अब जो टैक्स स्लैब ऐसा कम किया कर दिया गया तो गेमिंग इंडस्ट्री को नुकसान होगा, तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अपना इन्वेस्टमेंट वापस लेगी ही। तो यही सब यहाँ पर बात किया गया है। उसके बाद जो रोलांड लैंडर जो है, जो कि सी यू सी ई ओ हैं ऑल इंडिया गेमिंग फेडरेशन के, उन्होंने द हिंदू को ये कहा कि जो ये जो जो इतना तेज़ी से जो बढ़ा दिया गया जीएसटी से क्या होगा, डोमेस्टिक और जो फॉरेन इन्वेस्टर है उनको नुकसान पहुंचेगा, उनको ख़राब लगे, उनको डिस्करेज करेगा कि इतना ज़्यादा टैक्स है तो ये इंडस्ट्री ज़्यादा रेवेन्यू नहीं जनरेट कर पाएँगे, ज़्यादा रेवेन्यू नहीं जनरेट कर पाएँगे, तो उनको जो डिविडेंड और भी जो गेन मिलना है, जिनको फ़ायदा मिलना है, वो नहीं मिल पाएगा। इससे क्या होगा, डोमेस्टिक इन्वेस्टर तो डिस्करेज होंगे, साथ साथ फॉरेन इन्वेस्टर भी डिस्करेज होंगे, साथ साथ जो मार्की इन्वेस्टर होते हैं वो पहले ही होल्ड पर हैं कि उसमें इन्वेस्ट करना है कि नहीं। मार्की इन्वेस्टर बेसिकली क्या होता है, वैसे इन्वेस्टर होते हैं ना जो फेमस हैं कि वो जिस इंडस्ट्री में भी अपना पैसा लगा देना वो इंडस्ट्री बूम कर जाता है, उसको बोलते हैं मार्की इन्वेस्टर। तो मार्की इन्वेस्टर को थोड़ा सा मार्केट में एक नाम है क्योंकि वो जिस वैसा एनालाइज करके ऐसे इंडस्ट्री में वो लगाते हैं ना जो इंडस्ट्री आगे जाकर पक्का ग्रोथ करती ही है, इसको बोलते हैं मार्की इन्वेस्टर। तो वो भी होल्ड पर हैं। तो ये सब कंसर्न बताया गया है ये जो नया जो जीएसटी स्लैब को बढ़ाने को लेकर। साथ साथ ही क्या है, पियर अग्रवाल जो कि फाउंडिंग एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं एक्सिमियस वेंचर्स का, उन्होंने कहा कि जो जो स्टेप है उससे क्या होगा, gamer reduction in winning available for gamer will will lower engagement and revenue of gaming platform severely impacting the current valuation several large gaming company have raised. यानी कि बहुत सारे जो बड़े बड़े कंपनियां हैं उन्होंने ये बात कहा कि जो विनिंग अमाउंट है गेमर्स के लिए वो तो कम होगा, साथ साथ गेमिंग प्लेटफॉर्म का रेवेन्यू भी काफ़ी हद तक बदलेगा, काफ़ी हद तक कम जाएगा। ये सब बात कही गई है जो कि मैंने पहले डिस्कस कर दिया है। तो ओवरऑल यहाँ पर यही है कि जो पोटेंशियल जो साथ साथ जो एम्प्लॉयमेंट जो देती थी, जो गेमिंग इंडस्ट्री बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट देती थी, अपने सेक्टर में रखती थी, वो भी कमेगा। तो ये सारे कंसर्न दिखा बताया गया है ऑनलाइन गेमिंग इंडस्ट्री में अट्ठाईस परसेंट का जीएसटी लगाने को लेकर।
अब देखिए क्या उसके अलावा भी एक बात और भी गवर्नमेंट करने जा रही है जो कि और भी ज़्यादा लोगों को खल रहा है, मतलब परेशान कर रहा है, वो ये है कि गवर्नमेंट ने कहा कि हम लोग कुछ सूटेबल अमेंडमेंट लाने वाले हैं, सूटेबल अमेंडमेंट लाएंगे जो ऑनलाइन गेमिंग इंडस्ट्री को क्या करेगा, ऑनलाइन गेमिंग और जो हॉर्स रेसिंग है वो दोनों को क्या करेगा, शेड्यूल थ्री में डाल देंगे। किसका शेड्यूल थ्री में डाल देंगे, तो central goods and service tax, tax act two thousand seventeen है, उसके शेड्यूल थ्री में डाल देंगे, ठीक है, शेड्यूल थ्री में डाल देंगे। तो शेड्यूल थ्री क्या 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 है, वैसे चीज़ रखे गए हैं ना, शेड्यूल थ्री में ऐसे चीज़ों को रखा गया है, वैसे चीज़ों को रखा गया है जो <clears throat> ऐसे एक्टिविटी या कोई ऐसा ट्रांजैक्शन है ना जो ना तो सप्लाई ऑफ गुड में ट्रीट किया जाता है, ना ही सप्लाई ऑफ सर्विस में ट्रीट किया जाता है, ठीक है। उसको कोई भी सप्लाई ऑफ गुड ना सप्लाई ऑफ सर्विस में ट्रीट नहीं किया जाता, उसमें वो डाल देगी। जो बेसिकली क्या है, इसको गैम्बलिंग के साथ रखा जाएगा, ऑनलाइन गेमिंग जो है गैम्बलिंग के साथ रखा जाएगा, यानी कि बेसिकली वैसे जगहों पर ये काम करता है जहाँ पर स्किल पे नहीं लक पे आधारित है। तो यहाँ पर जो गेम है ऑनलाइन गेमिंग वो स्किल आधारित है या फिर गेम ऑफ चांस यानी लक पर आधारित है, इस पर डिस्कशन चल रहा है। तो बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ऑनलाइन गेमिंग जो है वो गैम्बलिंग जो है उससे डिफरेंट है, यहाँ पर स्किल की आवश्यकता पड़ती है, जो स्किल्ड है वो गेम को जीत पाते हैं, इसमें लक का कोई चांस नहीं है। आपको अगर नॉलेज है, जानकारी है तो आप गेम में जीतोगे। और यही तो इसमें जो इशू चल रहा है लक और चांस को, सॉरी स्किल और चांस को लेकर। और इंडस्ट्री ने बहुत सारे बात भी कही है कि बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजमेंट में ये कहा गया है कि ऑनलाइन जो स्किल बेस्ड गेम है वो एक लेजिटिमेट बिजनेस है, उसको प्रोटेक्ट करना चाहिए, फंडामेंटल राइट जो कॉन्स्टिट्यूशन में दिया गया उसके अंदर प्रोटेक्ट करना चाहिए, ये इंडस्ट्री के लोगों का कहना है इसको लेकर। तो ये था ऑनलाइन गेमिंग को लेकर पूरी तरह से इशू जो कि मैंने यहाँ पर डिस्कस करा। उम्मीद है आप लोग को इसमें आ, समझ में आया होगा क्या इशू चल रहा है ट्वेंटी एट परसेंट का जीएसटी को लेकर, गेमिंग को लेकर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्या है, अगला न्यूज़ ये है कि a diarrhoea causing parasite found, यानी कि बहुत समय से एक एंटामोएबा मॉस्कोवस्की ये नाम है पैरासाइट का, ये एमोएबिक पैथोजन है, यानी कि पैथोजन का मतलब ये होता है जो बीमारी काउज करते हैं। तो डायरिया डिजीज़ के बारे में आप लोगों को पता होगा, जो बैक्टीरिया, वायरसेस और एमोएबिक जो पैथोजेंस हैं उसके वजह से होता है। तो लोगों को ये जानकारी था कि डायरिया जो एमोएबिक में ई हिस्टोलिटिका से ज़्यादातर काउज होता था, ज़्यादा इन्फेक्शन इसके वजह से होता था। लेकिन नया स्टडी में देखा गया कि जो मॉस्को मॉस्कोव्स्की मॉस्कोव्स्की जो है, ये जो यहाँ पर आपको लिखा गया है इंटामोएबा मॉस्कोव्सी, इंटामोएबा मॉस्कोव्सी यानी ई मॉस्कोव्सी, ई मॉस्कोव्सी इसको शॉर्ट में बोलते हैं, वो भी जो है डायरिया काउज करता है। ज़्यादातर केसेस में डायरिया काउज करने का रीज़न ई मॉस्कोव्स्की भी देखा गया है। तो इसमें आपको यह ध्यान रखना है, पूरा इसमें सारे चीज़ों को जानने की ज़रूरत नहीं है, बस ध्यान में रखना है ई मॉस्कोव्स्की भी डायरिया काउज करता है। पूछा जा सकता है कि लिस्ट बनाकर कुछ कुछ अमोएबा का नाम दे देंगे, अमोबिक पैथोजन का नाम दे देंगे, आप बोलेंगे कि बताओ इसमें कौन कौन जो है डायरिया काउस करता है। तो ध्यान रखना है ई मॉस्कोस्की भी डायरिया काउस करता है और पहले जो ई हिस्टोलिटिका है वो डायरिया काउस तो करते ही हैं, ठीक है। अब देखिए क्या है, आगे बढ़ते हैं, इसमें बस आप लोगों को यही ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए India and UAE set to use rupee dirham for trade, यानी इंडिया और यूएस जो है वो ट्रेड के लिए रुपी और दिरहाम का इस्तेमाल करेंगे। तो जो हमारे प्रेसिडेंट, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी, वो फ़िलहाल गए हुए थे अबू धाबी यानी कि यूएई की यात्रा पर हैं। वहाँ पर उन्होंने दो मेमोरेंडम साइन किया जो कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और सेंट्रल बैंक ऑफ यूएई के द्वारा साइन हुआ। यानी भारत के जो आरबीआई हैं उनके बीच में और जो वहाँ यूएई का जो सेंट्रल बैंक है, सेंट्रल बैंक ऑफ यूएई जो है, उन दोनों के बीच में दो मेमोरेंडम साइन हुआ। पहला मेमोरेंडम, पहला जो एग्रीमेंट ये हुआ कि आरबीआई और यूएई मिलके एक ऐसा फ्रेमवर्क बनाएंगे जिसमें लोकल करेंसी, लोकल करेंसी मतलब अपने इंडिया का रूपी और वहाँ का जो दिराम है, दिरहाम है, उस दोनों आपस में इसी का इस्तेमाल करके ट्रेड करेंगे फ्यूचर में, ठीक है। यही बात कहा, यही एग्रीमेंट, पहला एग्रीमेंट ये साइन किया। तो यहाँ पर ये भी क्वेश्चन बन सकता है, है कि दिरहाम क्या है, लोकल जो फैक्ट बेस्ड, जो फैक्ट बेस्ड एग्जाम होते हैं उसमें पूछा जा सकता है कि यूएई का, यूएई का करेंसी क्या है, तो यूएई का करेंसी दिरहाम, या फिर दिरहाम कहाँ करेंसी ऑप्शन दे देगा, यूएई, इंडिया, बांग्लादेश, जापान, ऐसा कुछ दे देगा। तो दिरहाम जो है यूएई का करेंसी है। उसका दूसरे, आ, दूसरा एग्रीमेंट साइन ये हुआ वही आरबीआई और central bank of United Arab Emirates के बीच में जो पेमेंट और मैसेजिंग सिस्टम है उसको इंटरलिंक करने का। इंडिया का जो पेमेंट और मैसेजिंग सिस्टम है और जो यूएई का पेमेंट और मैसेजिंग सिस्टम है उनको लिंक, इंटरलिंक करने के लिए ये किया गया, ठीक है। और साथ साथ जो है प्रधानमंत्री के द्वारा ये बोला गया कि हमारा फुल सपोर्ट है जो यूएई है, जो कुछ समय में कॉप जो 228 है उसका मीटिंग होल्ड करने वाला, उसका प्रेसिडेंसी कर रहा है, करने वाला है, तो कॉप 28 के लिए फुल सपोर्ट है, ये पीएम के द्वारा इनको कहा गया, ठीक है। तो इसमें यही न्यूज़ था। दो एग्रीमेंट साइन हुआ इंडिया और यूएई के बीच में। पहला एग्रीमेंट ये हुआ आरबीआई और central bank of United Arab Emirates के बीच में कि दोनों आपस में ट्रेड करेंगे लोकल करेंसी में। दूसरी बात ये हुआ कि पेमेंट और मैसेजिंग जो ऐप सिस्टम है उसको इंटरलिंक करने की बात हुई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है, अगला न्यूज़ है Ayushman Bharat embraces AI to tackle fraud. जो आयुष्मान भारत जो है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल कर रही है फ्रॉड को टैकल करने के लिए। देखिए जब से आयुष्मान भारत स्कीम लॉन्च हुआ है तब से आयुष्मान भारत ने है ना और फ्रॉड को लेकर दो बीस, बीस दशमलव एक सात बीस दशमलव एक सात करोड़ रुपया का जो है ना पेनाल्टी लगाया है पर्टिकुलर इंडिविजुअल पे या फिर हॉस्पिटल पे, जो जन आरोग्य प्रधानमंत्री भारत, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जो जन आरोग्य योजना है, यानी कि A B P M J Y, इसमें फ्रॉड कर रही है। और फ्रॉड में पकड़ते हुए, फ्रॉड पकड़ते हुए जो अभियान चला रही है उसमें इतना करोड़ का पेनाल्टी इंडिविजुअल पे यानी कि लोग पे और हॉस्पिटल के संस्था पे लगाया है, ठीक है। और देखिए बात क्या है ना, अगर कुल मिलाकर देखें तो एंटी फ्रॉड ड्राइव के दौरान फ्रॉड पकड़ते हुए आयुष्मान भारत कार्ड पाँच दशमलव तीन लाख करोड़ का, पाँच दशमलव तीन लाख जो आयुष्मान कार्ड है उसको डिसेबल किया गया। साथ साथ 210 जो हॉस्पिटल है उसको डी इम्पैनल कर दिया गया, 210 हॉस्पिटल को डी इम्पैनल कर दिया गया और 188 हॉस्पिटल को सस्पेंड किया गया वार्निंग देकर कि आप फ्रॉड ना करें ऐसा वैसा करके। तो ये एंटी फ्रॉड प्रोग्राम के अंतर्गत किया गया, जो कि अभी तक जितना भी स्कीम्स है ना उसमें फ्रॉड पकड़ा गया ज़ीरो पॉइंट वन एट परसेंट का फ्रॉड को ये लोग मतलब पकड़ पाई है, कंफर्म कर पाई है। और जो गवर्नमेंट जो है डेटा एल्गोरिदम का इस्तेमाल कर रही है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में प्रोवाइड करा के, और जो फ्रॉड है उसको पकड़ रही है। गवर्नमेंट चाहती है कि इसमें जेन्युइन लोग हैं वो इस्तेमाल कर पाए। बहुत सारे लोग जो है गलत डेटा का गलत डेटा का इस्तेमाल करके दोनों तरफ से, हॉस्पिटल की तरफ से भी फ्रॉड किया जा रहा है, जो आयुष्मान भारत के जो लोग हैं उसको उनको सही जो सर्विस है वो नहीं दिया जा रहा है, और इधर से भी लोग लोगों के तरफ से भी बहुत सारे जो जेन्युइन नहीं है वो भी इसका इस्तेमाल कर रहे हैं गलत गलत आईडी वगैरह देकर। तो जो डेटा के आधार पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करके और भी जो अभियान है चलाकर जो गवर्नमेंट है वो आयुष्मान भारत को एक प्रूफ ट्रांसपेरेंट बनाने की प्रयास कर रही है। पहले गवर्नमेंट ने हेल्थ नेशनल हेल्थ अथॉरिटी बनाया था, जिसको जो कि ए बी जो आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना जो है उसको कंप्रिहेंसिवली उसमें जो एंटी फ्रॉड गाइडलाइंस है उसको डील कर रही थी, उन्होंने एंटी गाइडलाइंस को दिया था, सभी स्टेट को सौंपा था। उसके बाद जो है नेशनल एंटी फ्रॉड यूनिट भी बनाया गया था, national national anti fraud unit N A F U, जो कि जो कि एन एच ए जो है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी है उसी के मॉनिटरिंग में काम कर रही थी। उन्होंने सारे जो स्टेट है वहाँ पर भी एंटी फ्रॉड यूनिट की स्थापना करी और पूरी तरह से जो फ्रॉड को लेकर जो मॉनिटरिंग का काम है, फ्रेमवर्क है, वो किया, और इसकी वजह से इतना सारा जो चीज़ें हैं वो पकड़ में आया। और साथ साथ जो गवर्नमेंट क्या कर रही है ना, प्रोसेस के दौरान बायोमेट्रिक का इस्तेमाल कर रही है, आधार बेस्ड जो बायोमेट्रिक सिस्टम है उसका इस्तेमाल कर रही है। जब कोई व्यक्ति हॉस्पिटल में एडमिशन लेता है तब भी उसका बायोमेट्रिक होता है, और हॉस्पिटल से बाहर भी जाता है तब भी उसका जो बायोमेट्रिक होता है, ताकि फ्रॉड ना हो सके। तो ये सब गवर्नमेंट ये कर रही है।
और देखिए क्या गवर्नमेंट पिछले दिनों नोटिफाई की थी कि आयुष्मान भारत के अंदर और भी बहुत सारे सर्विसेज को एम्प्लॉय सर्विसेज को इसमें डिप्लॉय करेगी, ताकि जो आयुष्मान भारत जो स्कीम है वो पूरी तरह से रॉबस्ट हो सके और मजबूत हो सके। साथ साथ मिनिस्ट्री जो है इसमें बहुत सारे जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रही है और आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के रूप में वो बनाना चाहती है कि एक हेल्थ रिलेटेड डिजिटल सिस्टम बने। तो इसलिए अभी मिनिस्ट्री काम कर रही है किस चीज़ को लेकर, आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन को लेकर काम कर रही है, ताकि ताकि क्या एक नेशनल डिजिटल सिस्टम बनाया जा सके जिसमें हेल्थ रिलेटेड जो पर्सनल इंफॉर्मेशन वगैरह जो है वो दिया जा सके। ठीक है, तो ये था इस आर्टिकल के अंतर्गत, इस न्यूज़ के अंतर्गत जो हम लोग को डिस्कस करना था। आगे बढ़ते हैं, अगला ये है, ये देखिए क्या है कि मोदी जी और जो मैक्रोन है, इमैनुअल मैक्रोन फ्रांस के प्रेसिडेंट, उन्होंने जो डिफेंस डील को लेकर जो नया जॉइंट स्टेटमेंट आया उसमें कुछ कुछ जो पॉइंट है उनको वहाँ से रिवाइज कर दिया गया। देखिए क्या क्या ओमिशन किया गया। पहला तो जो बोला गया था कि रोड मैप हम लोग तैयार करेंगे जॉइंट डेवलपमेंट के लिए, क्या चीज़ के लिए, कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जो इंजन है, इंजन को बनाने के लिए, कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जो इंजन है उसको बनाने के लिए हम लोग रोड मैप तैयार करेंगे, जॉइंटली बनाएंगे। इसका जो बात है इसको ड्रॉप किया गया। साथ साथ जो कहा था कि हम लोग तीन तो और भी <clears throat> स्कॉर्पियन क्लास जो सब सबमरीन है, स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है, उसको कंस्ट्रक्ट करेंगे, ये चीज़ को ड्रॉप किया गया। साथ साथ इंडो पैसिफिक को लेकर भी कुछ बात किया गया था, तो उन्होंने कहा कि नहीं हम लोग पैसिफिक पर ही फोकस करेंगे। ये तीन चीज़ों पर इन्होंने अपनी जो बात को वापस ले लिया। देखिए क्या है कि उन्होंने ज्वाइंट स्टेटमेंट जिसका हेडिंग दिया horizon horizon two zero four seven twenty fifth anniversary of India France strategic partnership toward a century Indian India France relation, ये यहाँ पर उसका टाइटल था। पहला क्या था, पहला जो दिया गया था स्टेटमेंट उसमें ये था कि इंडिया और फ्रांस जो है कंटिन्यू करेंगे एक ग्राउंड ब्रेकिंग डिफेंस कॉपरेशन में, जिसमें एडवांस एरोनॉटिकल जो टेक्नोलॉजी है उसको डेवलप करेंगे, उसको डेवलप के लिए कॉपरेशन करेंगे, जिसमें जॉइंट डेवलपमेंट करेंगे वो लोग कॉम्बैट एयरक्राफ्ट इंजन बनाने के लिए, ठीक है। और साथ साथ उसमें रोड मैप तैयार करेंगे ताकि हम लोग डीआरडीओ के साथ और फ्रेंच का जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उसके साथ मिलकर इस पर काम करने के लिए ये बात कहा गया था, इसको ड्रॉप कर दिया गया। साथ साथ ये भी कहा गया था, ज्वाइंट स्टेटमेंट दिया गया था कि हम लोग मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग का वेलकम करते हैं, जिसमें मझगांव डॉक यार्ड जो लिमिटेड है और नेवल ग्रुप जो फ्रांस का, वो दोनों मिलकर तीन ठो सबमरीन बनाएगी पी सेवन फाइव प्रोग्राम के अंतर्गत। तो यहाँ से ये भी बात को ड्रॉप कर दिया गया नए नए रिवाइज स्टेटमेंट में। अब क्या कहा गया नया स्टेटमेंट, नया स्टेटमेंट में यह कहा गया कि सिर्फ मतलब प्रशंसा किया फ्रांस ने कि सक्सेस जो फर्स्ट स्कॉर्पियन क्लास जो सबमरीन जो बनाया गया पी सेवन फाइव कलावरी जो था उसका तारीफ़ किया और यही सब बात किया गया, बाकी उसमें ड्रॉप कर दिया गया। तो ये था, क्योंकि इसके बारे में मैंने न्यूज़ में कवर किया तो ये काम बनता है कि इसको ड्रॉपिंग का न्यूज़ भी मैं दे दूँ, ठीक है, ये था।
आगे बढ़ते हैं। अब हमारा जो न्यूज़ डिस्कशन है वो समाप्त होने को है और हम लोग थोड़ा देख लेते हैं आज का हमारा जो मैप बेस्ड क्वेश्चन था उसका आंसर क्या है। तो आपको इस मैप बेस्ड क्वेश्चन में जो कि सीड किया हुआ है रेड कलर का, उसका नाम बताना था। काफ़ी समय से ये एक सुर्खियों में है, सुर्खियों में है और रसिया के साथ वार में है। इस कंट्री का नाम यूक्रेन है। आप देखिए स्क्रीन पे इसका नाम यूक्रेन है। आपको इस पे बेस्ड क्वेश्चन मिल सकते हैं, डायरेक्ट नहीं मिल सकते, इनडायरेक्ट भी मिल सकते हैं। तो यहाँ पर जो यूक्रेन के नीचे जो सी दिख रहा है इसको बोलते हैं ब्लैक सी, इसको बोलते हैं ब्लैक सी बोलते हैं। अगल बगल बाउंड्री वाले कंट्री को भी देख लो, ये रसिया है, रसिया है, ठीक, इधर से ही आपका जो अटैक हुआ है। उसके बाद बेलारूस, यहाँ पर बेलारूस है, रसिया का बहुत अच्छा मित्र बेलारूस, जहाँ के लुकाशेंको वहाँ के हैं हेड। ये पोलैंड है, पोलैंड है जो डरा हुआ है काफ़ी अभी। ये स्लोवाकिया है, ठीक है, स्लोवाकिया ये है, स्लोवाकिया ये है, स्लोवाकिया, ठीक है। और ये हंगरी है, ये हंगरी है, ये मोल्दोवा है और ये रोमानिया है, ठीक है। और यहाँ पर ये जो पोर्शन है ये क्रीमिया है, ठीक है। कुछ कुछ रीज़न भी दिखाया गया है, खार्किव, दनोपोरा, दोनस्तेक, दोनस्तेक, ओदेसा, लवॉब, ये सब आपको ध्यान नहीं रखना है। बेसिकली जो मैंने यहाँ बताया उसको डिस्कस करना है। और ये सब जो न्यूज़ में दोनस्तेक वगैरह भी न्यूज़ में रहता है, क्योंकि रसिया ने इसको एनेक्स करा कर चुके हैं। यूक्रेन का जो कैपिटल है कीव है, इसको ध्यान रखना है, कैपिटल कीव है। और इसका करेंसी जो है यूक्रेनियन करेंसी की अगर बात करें यूक्रेन का, तो यहाँ करेंसी चलता है यूक्रेनियन, यूक्रेनियन हैरिया, हैरिवनिया, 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 ठीक है, यूक्रेनियन हैरिवनिया यहाँ का चलता है करेंसी है। और ये यूरोप का सेकंड लार्जेस्ट कंट्री के रूप में, सेकंड लार्जेस्ट कंट्री के रूप में माना जाता है। पहला रसिया है यूरोप के में काउंट करें तो, और दूसरा यूक्रेन की लार्जेस्ट कंट्री के रूप में ये है। और इसका कैपिटल कीव है। और पता है आपको यहाँ के प्रेसिडेंट जो है व्लादिमीर जेलेंस्की है, जो कि पहले कॉमेडियन रह चुके हैं। थोड़ा सा इसके मैप पर और ध्यान दे लेते हैं। मैं अपने, मैंने इसको बॉर्डर को बता दिया, कुछ कुछ सी वगैरह को भी देख लेते हैं। यहाँ पर सी ऑफ अजोव जो है, सी ऑफ अजोव जो है वो क्रीमियन पेनिनसुला के ईस्ट में है, ठीक है। सी ऑफ अजोव, उसको ध्यान देना है। ब्लैक सी नीचे है और इसमें इस कंट्री में बहुत सारे रिवर बहते हैं। रिवर को देखिए, दोनेट रिवर, देसना रिवर जो कि रसिया से चलते हुए आ रही है, फिर नाइपर रीजन जो कि नाइपर रिवर जो कि बड़ा रिवर है। तो ये सब आप लोगों को ध्यान देना है, इसका मैप को थोड़ा सा ध्यान देना है, उसके बाउंड्री को ध्यान देना है, ऐसे क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। और माउंटेन वगैरह, कैरेपियन माउंटेन, और जो चेरनोबिल जो हुआ था, चेरनोबिल भी यूक्रेन में ही है। चेरनोबिल जो न्यूक्लियर प्लांट का जो हादसा है वो देखे ही होंगे, अगर नहीं देखे हैं तो एक मूवी रिकमेंड करता हूँ, चेरनोबिल नाम का ही मूवी है, काफ़ी बेहतरीन मूवी है जिसमें आपको पूरा चेरनोबिल का जो इशू है वो आपको समझ में आ जाएगा, काफ़ी हद तक चीज़ों को जानने को मिलेगा, ठीक है। तो यही था ओवरऑल आज का डिस्कशन, और मिलते हैं अगले दिन साढ़े आठ बजे और रेगुलर न्यूज़ के साथ। आज तो संडे का क्लास था जिसमें ज़्यादा न्यूज़ मैंने नहीं लिया और काफ़ी समय भी हो चुका है। अगर आपको जितने भी न्यूज़ आर्टिकल्स के pdf चाहिए तो इस telegram को ज्वाइन करके यहाँ पर pdf आप प्राप्त कर सकते हैं। बाकी धन्यवाद, मिलते हैं अगले क्लास में।